बच्चों, अब हम समानांतर चतुर्भुज से संबंधित एक और प्रमेय के बारे में बात करेंगे। इसे हमने ग्यारह एक क्रमांक दिया है और ये प्रमेय कहता है कि किसी समानांतर चतुर्भुज का विकर्ण उसे दो सर्वांग सम त्रिभुजों में विभाजित करता है। ये कथन है समानांतर चतुर्भुज के बारे में और इसे हम इस चित्र में समझने की कोशिश करें। एक ए बी सी डी समानांतर चतुर्भुज है और समानांतर चतुर्भुज के गुणों में आपने देखा है कि यदि किसी चतुर्भुज के आमने सामने के भुजाओं के दोनों जोड़े समानांतर हों तो वो चतुर्भुज समानांतर होता है। यानी इस चतुर्भुज ए बी सी डी में आप कह सकते हैं कि ए बी और डी सी ये दोनों भुजाएँ समानांतर हैं और ठीक इसी तरह से भुजाओं का दूसरा जोड़ा ए डी और बी सी भी एक दूसरे के समानांतर है। तो इस तरह से इस चतुर्भुज के आमने सामने के भुजाओं के दोनों जोड़े समानांतर हैं। तो इस परिस्थिति में हम कह सकते हैं कि ए बी सी डी एक समानांतर चतुर्भुज है। ए सी उस समानांतर चतुर्भुज का एक विकर्ण है। ये विकर्ण ए सी पूरे चतुर्भुज को दो त्रिभुज, त्रिभुजों में बांट रहा है, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज ए सी डी। तो ये प्रमेय कहता है कि जो त्रिभुज हमें मिल रहे हैं दोनों, ये दोनों त्रिभुज सर्वांग सम होंगे। तो इसे हम लिख लें कि हमें सिद्ध करना है कि त्रिभुज, पहला वाला त्रिभुज जिसे हम ए बी सी कह सकते हैं, त्रिभुज ए बी सी सर्वांग सम है त्रिभुज ए सी डी के, ए सी डी के। अब इस सर्वांग समता को सिद्ध करने के लिए हमें त्रिभुज के सर्वांग समता के नियमों का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो आप पहले कई बार कर चुके हैं। तो देखिए हम क्या-क्या हमें मिलता है। अब इन त्रिभुजों में आप यदि गौर से देखें तो चूँकि शर्त दी हुई है कि ए बी और डी सी समानांतर है, तो हम लिखें चूँकि ए बी समानांतर डी सी के, ये दिया हुआ है, समानांतर चतुर्भुज के गुण से हमें ये पता है। तो इस, इन दोनों समानांतर रेखाओं को ए सी तिर्यक रेखा यदि काट रही है तो आप देख रहे हैं इससे दो कोण बन रहे हैं। ये कोण जिसे आप सी का एक हिस्सा कह सकते हैं या डी सी ए कह सकते हैं, वो सी ए बी के एकांतर कोण के रूप में दिखाई पड़ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि कोण डी सी ए, कोण डी सी ए बराबर कोण सी ए बी, जिसे हमने नीले रंग से इस तरह चिन्हांकित किया है, इन दोनों कोणों की हम बात कर रहे हैं। डी सी ए बराबर कोण सी ए बी, ये एकांतर कोण है।
और दो समानांतर दो समानांतर रेखाओं के बीच तिर्यक रेखा ए सी के काटने से बन रहे हैं। ये हम लिख लें ए सी तिर्यक रेखा उन्हें काट रही है। तो एक कथन हमें ये मिला। फिर से एक बार आप देखिए, अब चूँकि फिर से हम देखें कि ए डी और बी सी समानांतर है, ए डी समानांतर है बी सी के, और फिर से तिर्यक रेखा ए सी उन्हें काटती है। इसे फिर से लिख लें, ए सी तिर्यक रेखा उन्हें काटती है। तो जब भी समानांतर रेखाओं के किसी जोड़े को कोई तिर्यक रेखा काटती है तो जो एकांतर कोण होते हैं वो बराबर होते हैं। अब की बार आप यहाँ ध्यान दीजिए, जो लाल रंग से रेखांकित है उस कोण को देखिए, ए डी और बी सी समानांतर रेखा है और तिर्यक रेखा ए सी उन्हें काट रही है। तो ये जो कोण का सेट बन रहा है वो एकांतर कोण है। कोण डी ए सी, कोण डी ए सी बराबर कोण ए सी बी, ये भी एकांतर कोण है, एकांतर कोण है। अब आपने दोनों त्रिभुजों में दो कोणों को एक दूसरे के बराबर सिद्ध कर दिया। ये कोण इसके बराबर है और ये कोण इसके बराबर है। तीसरा कोण अपने आप एक दूसरे के बराबर हो जाता है। लेकिन हमें एक भुजा को भी देखना होगा, क्या दोनों त्रिभुजों में कोई ऐसी भुजा है जो बराबर है। आप देख रहे हैं कि भुजा ए सी दोनों त्रिभुजों में उपस्थित है, तो आप तीसरे, तीसरी जानकारी के आधार पर लिख सकते हैं कि भुजा ए सी बराबर भुजा ए सी जो दोनों त्रिभुजों में उभयनिष्ठ है। अब तीन जानकारियाँ आपको मिली कि किसी त्रिभुज के दो कोण और उन कोणों के बीच की भुजा यदि आपस में बराबर है दोनों त्रिभुजों में, तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम होते हैं। तो आप कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है त्रिभुज सी डी ए के, त्रिभुज सी डी ए, और यही आपको सिद्ध करना था। तो अब तक आपको दो गुण मिल गए। पहला गुण तो यह था कि किसी चतुर्भुज के चारों अंतःकोणों का योग चार समकोण होता है, और दूसरी बात जो आपको मिली वो समानांतर चतुर्भुज के संदर्भ में है कि किसी एक समानांतर चतुर्भुज का विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में बांटता है। यदि विकर्ण बीडी होता तब भी आप इसी तरह से सिद्ध कर सकते थे कि जो जो बनने वाले दोनों त्रिभुज हैं वो सर्वांगसम है। तो ये आपका प्रमेय ग्यारह एक सिद्ध हुआ कि समानांतर चतुर्भुज का विकर्ण उसे दो सर्वांगसम त्रिभुजों में विभाजित करता है।